इस वीडियो में मैं आपको उताने वालों फ्रेंड्स के आप रेड्मी 9 के मॉइल फोन में आगया है सिम कार्ड को लॉक और अनलॉक कैसे कर सकते हैं इससे क्या होता है तो यह जानने के लिए आप इस वीडियो को सुरू से लाश्टर तक देखिएगा और चैनल पे नए हैं स सब्सक्राइब जरूर करिएगा इसके लिए आपको जाना रेड्मी 9 मॉइल फोन के सेटिंग में और फिर नीचा आना है नीचा आने पर आपको एक option मिल जाएगा देखिए पासवाट एंड सिक्यरोटी का इस पर क्लिक करेंगे इसमें आपको नीचा आने पर एक option मिलेगा प्राइवेसी का इस पर क्लिक करेंगे और इसमें आपको यहाँ option मिल जाएगा आपका जो सिम होगा तो वो नेम आपको दिखने को मिल जाएगा एटेल या फिर जियो जो भी है आपको जिस भी सिम में लॉक लगाना है उस सिम पर क्लिक करेंगे और सिम कर को लोग करने के ल अपने mobile को जो है off करने के बाद on नहीं कर पाएंगे तो यहां पर आप ध्यान रहें कि पिन आप वैसा ही डाले जो कि आपको हमेशा याद रहे आप देख सकते हैं मैंने पिन डाल दिया है पिन डाल दिया है आपको यहां ओके पर देना है क्लिक कर आपके sim card में lock लग जाएगा और यह setting इनेवल हो जाएगा अब देखिए lock लग जाने से क्या होता है कि अगर आप अपने mobile phone को switch off करेंगे और फिर दोस्तो switch on करेंगे तो द आप अपने sim card का lock pin डालेंगे तभी आपका mobile phone switch on हो पाएगा और इसका दूसरा फायदा यह हो जाता है कि अगर आपका sim मान लीजे दोस्तो चोरी हो जाता है या किसी दूसरे बेक्ती के हाथ लग जाता है तो वो जो है आपके sim को अपने phone में यूज नहीं कर पाएगा क्यो जो है आपके sim card का lock pin नहीं डाल पाएगा और इस कारण उसका mobile जो है on नहीं हो पाएगा और इस कारण वो जो है आपके sim को use नहीं कर पाएगा तो इस तरह किसे आप यह sim card को lock कर सकते हैं और देखिए अगर unlock करना है तो unlock करने के लिए आप क्या करेंगे कि आपको यही पर आ जो हैं डाल डाल देने बाद आपको यह okay पर क्लिक करना है sim card से lock हट जाएगा इस तरह किसे आप Redmi 9 mobile phone में sim card को lock और unlock कर सकते हैं वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल को subscribe जरो करिएगा